हाय फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे SLK versus BR Dream11 stats plus info यानी Saint Lucia Kings versus Barbados Royals के बीच में, जो cpl का आपको आज फर्स्ट मैच खेला जाता दिखेगा। ये cpl का तो वैसे ट्वेंटी फिफ्थ मैच है ओवरऑल, लेकिन आपको ये बता दूं आज के दिन तीन मैच है, उनमें ये सबसे पहला मैच है। दूसरे मैच की वीडियो भी आपको अब से तीन घंटे में मिल जाएगी, यदि आप वो भी देखना चाहेंगे तो टॉप के कमेंट में मैंने जो आपको टेलीग्राम का लिंक दिया है उसमें आ जाएं, या फिर आप यूट्यूब पे नीचे जो सब्सक्राइब बटन है उससे सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए बेल आइकन दबा के। ये दो वक्त का आपको काम लगेगा, दो मिनट में कर लीजिए टेलीग्राम ज्वाइन और यूट्यूब पे सब्सक्राइब। टेलीग्राम में बहुत लोग हमारे नाम पे फेक टीम दे रहे हैं और पेड भी मांगते हैं, कभी किसी को पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। जो टॉप के कमेंट में लिखा है उसी से हमारे टेलीग्राम चैनल में आ जाना है। वेन्यू की बात करें, वार्नर पार्क बेस्तेरे सेंट किट्स में ये मैचेस हो रहे हैं। पिच देखोगे मुश्किल है रन स्कोरिंग करने के लिए, आसान नहीं है। पर्टिकुलरली ये डे गेम है, डे गेम यानी कि हमारे यहाँ पे तो साढ़े सात बजे है, वेस्ट इंडीज़ में ये डे गेम है जो सबसे टफ टाइम है बल्लेबाजी का। धूप होती है, प्लेयर वैसे ही ज़्यादा थकते हैं, लेकिन ड्राई विकेट होती है, धूप पड़ती है अगर पिच पे, स्पिनर्स को ज़्यादा टर्न मिलता है और स्पिन जब होने लगती है तो ऑब्वियसली विकेट ज़्यादा जाएगी। अभी तक के सारे रिजल्ट्स मैं आपको दिखा रहा हूँ। इंटरेस्टिंगली इन टीम्स ने अभी तक कोई मैच नहीं खेला है। आपको ये दो दिन में दो मैच खेलते दिखेंगे, एक आज और एक कल। इनफैक्ट आज के जो तीनों मैच हैं वो ऐसे ही होने वाले हैं, यही टीम्स कल भी आपको मैच खेलती दिखेंगी। कुल मिला के दोस्तों अभी जो चौबीस मैच हुए हैं उसमें से तीन सौ छब्बीस विकेटें जो गिरी हैं, वन नाइन्टी टू फास्ट को, एक सौ पंद्रह स्पिन को, अठारह रनआउट, एक एबसेंट हर्ट। ये है जो मेन चीज़ है, एक सौ बानवे फास्ट, एक सौ पंद्रह स्पिन। लेकिन रिसेंट में स्पिन फैक्टर बड़ा आया है because pitches इतनी यूज़ हो गई हैं कि यहाँ पे स्पिन अप होना लाजमी भी है। बारबाडोस रॉयल्स की टीम पॉइंट्स टेबल पे नंबर सिक्स है। वैसे तो मैथमेटिकल चांसेस हैं इनके पहुंचने के, लेकिन रियलिस्टिकली इनको दो मैच जीतने भी होंगे और सामने की टीम्स को हारना होगा इनके अकॉर्डिंग, एक मैच हारना होगा ऐसे वगैरह करके फिर इनका नेट रन रेट ऊपर आना चाहिए। बहुत लंबी कहानी है, लेकिन अपने एंड पे ये क्या कर सकते हैं, आखिरी ट्राई कर सकते हैं दो मैच जीतने का और बाकी के मैचेस पे गौर कर सकते हैं कि क्या होता है। दोस्तों काइल मायर्स जब से ओपनिंग पे आए हैं स्ट्रॉन्ग स्टार्ट हुआ है इनका, चार्ल्स साथ में ओपनिंग करेंगे। स्मित पटेल मुझे लगता है इस मैच में बाहर जा सकते हैं, एक मैच में चलने के बाद तीन मैच में फेल हुए। फिलिप्स स्ट्रॉन्ग प्लेयर हैं, होल्डर हैं, आजम खान है फिनिशिंग करते हुए, रेमन रीफर हैं, नईम यंग फास्ट बॉलिंग करेंगे, जोशुआ बिशप करेंगे, स्पिन बॉलिंग लिंटन करेंगे साथ में बिशप के साथ, और मोहम्मद आमिर भी आपको फास्ट बॉलिंग करते दिख जाएंगे। जनरली अपने पावर प्ले में ही दो से तीन ओवर डाल रहे हैं। स्कोरिंग वाइज आप देखोगे कोई भी कंसिस्टेंट स्कोरर इनका रहा नहीं है। ग्लेन फिलिप्स को ये ओपनिंग करवाते तो मेरे हिसाब से बेस्ट रहता क्योंकि इनके मेन प्लेयर हैं, बट ऐसा नहीं हुआ। बॉलिंग में भी आप देखोगे बहुत बॉलर यूज्ड है, लेकिन आप वो देखोगे किसने कितने ओवर डाले और किस स्टेज पे। अब देखो लास्ट मैच में तीन ओवर मोहम्मद आमिर ने डाले, फर्स्ट थर्ड और फिफ्थ विकेटें निकाल रहे हैं। नईम यंग ने एक ही डाला टेंथ ओवर, जोशुआ बिशप ने चार ओवर डाल दिए, ग्यारहवां तेरहवां पंद्रहवां और सतारवां, और विकेट भी लिए, जबकि जेकब लिंटन ने भी चार ओवर डाले। तो ये आपको यहाँ से पता लग रहा है किसने कितने ओवर डाले थे। ग्लेन फिलिप्स को भी दोस्तों दो ओवर मिल गए थे, तो ये नोट करके चलना।
इनके टॉप विकेट टेकर जो है Mohammad Amir, Nyeem Young, Raymon Reifer, Joshua Bishop, इनको टीम में रख, इनमें से आप तीन से चार प्लेयर रख लोगे तो अच्छा है। सबको तो ऑब्वियसली नहीं ले पाओगे तो एक दो प्लेयर को ड्रॉप भी करना होगा। बारबेडोस रॉयल्स के फुल स्टैट्स आप देख रहे हो, फुल स्टैट्स प्लस इन्फो है। हर एक प्लेयर का स्टैट जितने भी टी ट्वेंटी खेले हैं यहाँ पे आपको मिल जाएगा, आप यहाँ पे आराम से देख सकते हो। पिछले सीजन की परफॉर्मेंस भी आप देख सकते हो और साथ ही में आप टॉप विकेट्स भी देख सकते हो। ये मैंने पूरे cpl आपको दिखाया है, नाइन्थ मैच है तो जिसको भी लुक करना है एक बार लुक कर सकता है। ये लास्ट सीजन के स्टैट्स और ऊपर जो दिखाई दे फुल टी ट्वेंटी स्टैट्स इन प्लेयर्स के। सेंट लूसिया किंग्स की बात करें तो ये आठ में से चार मैच जीते हैं, चार हारे हैं। अब देखो यहाँ पे बारबाडोस अगर दस में से चार जीतना चाहता है, इनके दोनों मैच इन्हीं से हैं, अभी आठ में से दो जीता है, दोनों मैच इनको हराकर इनको तो पीछे कर सकता है। तो बारबाडोस पास ये मोटिवेशन है कि एटलीस्ट इनको तो पीछे करें और बाकी के रिजल्ट से उम्मीद करें एक टीम इनसे पीछे ही रहे। अब दोस्तों यहाँ पे एंड्रे फ्लेचर ने लास्ट मैच में थर्टी किए, फाफ ने छः, तैंतीस किए मार्क दयाल ने वापसी के बाद, रोस्टन चेस तीस जो इनके मेन बल्लेबाज रह रहे हैं। If you see thirty not out eighty five, चौंसठ not out fifty one, forty, thirty plus bowling भी कर रहे हैं। लास्ट मैच में एक ओवर डाला, कोई बात नहीं, तीन कैच करके एक रन आउट कर गए, मतलब अलग ही खेल रहे हैं रोस्टन चेस। और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में वेस्ट इंडीज की टीम में सिलेक्ट हो गए हैं। कि सामने के कैप्टन होल्डर को रिजर्व्स में शामिल किया गया, तो सोचो कितना बड़े प्लेयर बन गए हैं चेज। समित पटेल और टिम डेविड है, टिम डेविड बहुत अच्छे लगते हैं मुझे, फिनिशिंग करेंगे। डेविड वीज़ा पंद्रह रन किए थे पहले मैच में अपने, इनको आ, कह सकते हो कि रिप्लेसमेंट पे लाया गया और पंद्रह रन किए। कदीम अलाई ने स्पेशली ग्रैंड लीग पे बोले थे आपको दोस्तों, जैसे आपको बोले थे मैंने कहा था बल्लेबाजी सेक्शन में है, लेकिन ऑलराउंडर हैं, फास्ट बॉलिंग करते हैं, तीन विकेटें इन्होंने निकाल ली थी मैच में और बीसवां ओवर भी डाला था। अब वो आपको पता कैसे लगेगा, आप यहाँ पे आ जाओ, देखो यहाँ पे मैंने आपको बताया इन्होंने कदीम अलाई ने चार ओवर तिरपन रन देखे तीन विकेट, लेकिन छठा, अठारहवां, आठवां और बीसवां ओवर डाला है। तो ये आपको बता रहा है कि कौन डेथ बॉलर हो सकते हैं। केजरिक विलियम्स के ऊपर इनको फाफ ने ओवर दे दिया, जोएल रॉयल को नाइनटीन्थ ओवर दे दिया भैया, और जोएल रॉयल और यहाँ पे कदीर अलाई ने लास्ट में ही विकेट निकाल गए। Top wicket taker Royal Williams Chase रहेंगे इनके। वैसे तो चेज मेरे को सबसे अच्छे लगते हैं इनकी टीम में, बाकी के परफॉर्मेंस प्लेयर नहीं दे रहे, जिस वजह से टीम थोड़ा स्ट्रगल कर रहा है। ये फुल स्टैट्स प्लस इन्फो आपको स्क्रीन पे देख रहे हैं। मान लो आपको चेज के देखने हैं, सोलह मैच में अभी तक तीन सौ दो रन, सैंतीस की एवरेज से और नौ विकेट भी है, और इस साल तो और अच्छा हो गया अब ये स्टैट्स। पिछले साल भी देखोगे तो रोस्टन चेज इनके टॉप स्कोरर थे, विकेट टेकर्स में भी सेकंड नंबर पे थे, कैसरिक टॉप विकेट टेकर थे। तो ये लास्ट ईयर के स्टैट्स हैं और full average T twenty stats तो मैंने आपको दिखाई दिए इनके। दोस्तों अब हम प्लेयर मैचअप्स पे चलेंगे तो जॉनसन चार्ल्स के मैचअप देखोगे, अल्जारी के आगे एक बार विकेट है, वहाब के आगे दो बार विकेट है, कीमो पॉल के आगे विकेट तो एक ही बार है, लेकिन स्ट्राइक रेट देखो दस गेंद में इकतीस रन किए हैं, यानी तीन सौ दस का स्ट्राइक रेट। काइल मेयर्स का देखोगे तो रोस्टन चेस के आगे एक ही बॉल खेला है पिछली cpl में, उसी पे चलते बने थे, उसी पे आउट हो गए थे। जेसन होल्डर कैजरिक विलियम्स के आगे दो सौ का स्ट्राइक रेट है, लेकिन दो बार आउट हुए हैं और दोनों बार पिछली आईपीएल में अच्छा स्टैट है ये। ग्लेन फिलिप्स देखोगे तो कीमो पॉल के आगे एक बार विकेट है, आजम खान की वहाब रियाज और समित पटेल के आगे एक एक बार विकेट है पीएसएल में। दोस्तों अब यहाँ पे सेंट लूसिया किंग्स के बल्लेबाज देखोगे तो एंड्रे फ्लेचर जेसन होल्डर के आगे चार बार आउट है, एशले नर्स के आगे एक बार, जबकि रेमन रीफर की उन्होंने पिटाई करी है। फाफ डु प्लेसी देखोगे होल्डर के आगे दो सौ के स्ट्राइक रेट से लगभग खेले हैं, बट विकेट एक बार ही दी है। चेस का कुछ स्पेशल नहीं है, बहुत कम है। और जॉशुआ बिशप देखोगे कॉर्नवॉल को आउट करने में कामयाब रहे हैं।
दो बार। बाकी कोई स्टैट आपको देखने वाला नहीं है। होल्डर अगर आ जाएं जो ओपनिंग पे बॉलिंग करते हैं कॉर्नवॉल के सामने, अगर कॉर्नवॉल बाय चांस खेल जाएं तो कॉर्नवॉल तेज़ खेल लेते हैं। दोस्तों जब आप विकेट कीपिंग में आएंगे तो आपको यहाँ पे दो प्लेयर मिलेंगे, Andre Fletcher, Azam Khan. Shai Hope को लास्ट कुछ मैचेस में खिलाया नहीं गया, हालांकि प्लेयर शानदार हैं। मैं यहाँ पे ओपनिंग देखते हुए एंड्रे फ्लेचर को अपनी टीम में प्रेफरेंस देने वाला हूँ आजम खान के ऊपर। दोस्तों बल्लेबाजी सेक्शन में इजी चॉइस बन रहे हैं Faf du Plessis, main player है, ओपनिंग पे आएंगे, अभी तक एक मैच में चले, उसी में 120 ना बात कर दिया, उसके अलावा नहीं चले, बट की प्लेयर हैं, plus long on long off पे आपको फील्डिंग करते दिखते हैं, डिस्पाइट बीइंग कैप्टन कवर पे नहीं रह के बाउंड्री राइडिंग करते हैं। जॉनसन चार्ल्स की बात करूं, ये भी आपको ओपनिंग पे मिल जाएंगे, प्लेयर स्ट्रॉन्ग है, इस सीजन इनका नहीं गया, एक मैच में इन्होंने स्कोरिंग करी है, उसके अलावा स्कोरिंग नहीं करी। जबकि दोस्तों ग्लेन फिलिप्स तो इंपॉर्टेंट रहेंगे, स्पेशली लास्ट मैच में दो ओवर करने के बाद मुझे बहुत अच्छे प्लेयर लगते हैं। बारबाडोस रॉयल्स इनको नीचे खिला के वेस्ट कर रहा है, simply not understanding why, because इनको टॉप पे भेज के आप एक कंसिस्टेंट प्लेयर टॉप पे भेज रहे हो जो स्कोरिंग कर सकते हैं। काइल मायर्स दोस्तों ओपनिंग पे आ रहे हैं, इनको भी ले सकते हो। इनफैक्ट आप जॉनसन चार्ल्स की जगह भी काइल मायर्स को सिलेक्ट कर सकते हो, टिम डेविड को ले सकते हो क्योंकि टिम डेविड बहुत अच्छे फिनिशर हैं, लेकिन काइल मायर्स का क्या ओपनिंग पे आए हैं ना दो मैच में, दोनों में अच्छा किया है, ठीक है। ऐसा नहीं है फिफ्टी कर दी, लेकिन थर्टीज़ में स्कोर कर रहे हैं तो ठीक ठाक स्कोर कर सकते हैं। कादिर अलाई ने वैसे फास्ट बॉलर हैं जो कि थोड़ी बहुत बल्लेबाजी भी दे सकते हैं आपको, लेकिन बॉलिंग अच्छी थी इनकी। ऐसा है कि इनको लास्ट ओवर में रन बहुत पड़ गए थे, लेकिन विकेट टेकिंग बॉलिंग तो करी थी, क्योंकि एक आधा कैच भी ड्रॉप हुआ था इनकी बॉल पे, फ्लेचर ने ही ड्रॉप किया था, आई थिंक वो भी केनार्ड लुइस का। मार्क दयाल दोस्तों अगर आपको बता दूं, साढ़े चार बजे दोस्तों वो मैच देखा था, ये तक बता रहा हूँ किसने किसका कैच छोड़ा था, ऐसे ही नहीं पंद्रह मैच लगातार क्लीन स्वीप कर रहे हैं हमने cpl में। मार्क दयाल अगर देखोगे आप एक लाइक करने में शर्मा जाते हो, और मेरे को देख लो पूरी पूरी रात मैच देखता हूँ आपके लिए। मार्क दयाल अगर आप देखोगे लास्ट मैच में ही कमबैक किए, तीस के करीब रन कर दिए थे। स्मित पटेल बिल्कुल अच्छा नहीं कर रहे हैं, हालांकि विकेट कीपिंग कर रहे हैं, पहले मैच में फिफ्टी के बाद कुछ खास नहीं किए हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में रोस्टन चेस जैसे कि बताया my favourite pick, इनको मैं ज़रूर रखूंगा, होल्डर को मैं ज़रूर रखूंगा, फास्ट बॉलिंग के साथ आपको ऑलराउंडिंग प्रदर्शन देंगे, बल्ले से भी काम करते हैं। रेमन रीफर भी वही काम करेंगे। लास्ट मैच में आए तो टू डाउन पे, लेकिन मेन बॉलर हैं टीम के, ओवर एक ही किया। अब देखते हैं इस मैच में कितने मिलते हैं। लास्ट मैच में ओवर ही नहीं मिल रहा था रीफर को, कितना वेट किया मैंने। उम्मीद करते हैं एटलीस्ट इस मैच में ओवर डालेंगे बिकॉज बॉलर ठीक हैं। समित पटेल हैं, रेगुलर ओवर अब मिलने लगे हैं, पहले नहीं मिल रहे थे, पहले कुछ मैचेस में वन डाउन पे भी आए, अब थ्री डाउन पे आए हैं बिकॉज मार्क दयाल वापसी हो गई है। डेविड वीज़ा को दो ही ओवर मिले, जो कि एक वेटरन प्लेयर हैं, काफ़ी एक्सपीरियंस, साउथ अफ्रीका के कैप्टन हैं यहाँ पे डेविड, यहाँ पे फाफ डु प्लेसी जो रह चुके हैं, तब डेविड वीज़ा खेल चुके हैं साउथ अफ्रीका की टीम में, तो बनती होगी साउथ अफ्रीका के प्लेयर फाफ डु प्लेसी से इनकी अब कैप्टन इनको कितना यूज़ करते हैं उनके ऊपर है। और डेविड वीज़ा आपको बता दूं अब साउथ अफ्रीका की ही नेबरिंग कंट्री नामीबिया, उसके लिए खेलने वाले हैं इस ट्वेंटी वर्ल्ड कप में, ठीक है। तो ये चीज़ है आपने ध्यान रखनी है। अभी मैं क्या कर रहा हूँ, रेमन रीफर को लेके बॉलिंग सेक्शन पे चल रहा हूँ, जहां मैंने जुएल रॉयल को ले लिया। रॉयल प्लेयर हैं और आज बारबाडोस रॉयल के सामने खेलेंगे। प्लेयर बहुत शानदार हैं, विकेट ले रहे हैं, अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप में ज़बरदस्त परफॉर्मेंस था, रेगुलर विकेट ले रहे हैं, कॉन्फिडेंट प्लेयर हैं। अगर आपने देखा हो काफ़ी अच्छा सेलिब्रेशन भी है इनका, विकेट लेने के बाद एक ही एक्शन करते हैं।
और साथ में आपको थोड़ी बहुत बल्लेबाजी भी दे देते हैं। मोहम्मद आमिर को दोस्तों मैंने रखा है, स्टार्ट में ही ओवर कर रहे हैं लेकिन विकेट्स निकाल रहे हैं। कैजरिक विलियम्स को रखा है, हालांकि आखिरी कुछ मैचेस में इनके ओवर कटे हैं बट डेथ बॉलिंग पे यूज़ हो सकते हैं, विकेट निकाल लेते हैं, या तो ये रन खाते हैं या फिर रन खाकर भी विकेट ले जाते हैं, ऐसा सा इनका कुछ काम है। हालांकि कई बार ऐसा लगता है कि कितनी गंदी बॉलिंग कर रहे हैं और कई बार ऐसा लगता है वाह यार दो तीन विकेट ले ली। तो कैजरिक का थोड़ा दिन पे है, कंसिस्टेंट नहीं है ये प्लेयर। लेकिन यहाँ पे अब दोस्तों अल्जारी जोसेफ जो थोड़ी बहुत बल्लेबाजी भी दे सकते हैं, नईम यंग जो थोड़ी बहुत बल्लेबाजी भी दे लेते हैं फास्ट बॉलिंग, और यहाँ पे जोशुआ बिशप जो एक स्पिन बॉलर हैं, इनमें चॉइसेस हैं। बिशप अपने दो ही मैच खेले हैं और दोनों में विकेट्स लेके गए हैं। मैं यहाँ पे जस्ट हल्का सा नईम यंग को उनकी बल्लेबाजी से प्रेफरेंस दे रहा हूँ, ठीक है। रियाज अगर आ जाएं वो मेन फास्ट बॉलर हैं, लिंटॉट खेल रहे हैं अच्छे खासे चाइनामैन बॉलर, ओबोर्ड मुकोय इंजरी से बाहर हैं, अगर आ जाएं तो वो भी अच्छे बॉलर हैं। इतने सारे सेंट लूसिया किंग्स में बॉलर हैं और बारबाडोस रॉयल में भी देखते हैं कि कौन खेलता है, उस हिसाब से हमें अपना दोस्तों फाइनल डिसीजन लेना होगा। सीवीसी चॉइस की अगर मैं बात करूं, मेरे कैप्टन रोस्टन चेज हैं और मेरे वीसी होल्डर हैं, आप चाहें और किसी को भी रख सकते हैं, जैसे ग्लेन फिलिप्स को ग्रैंड लीग में ट्राई करना, और यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, जुबैर रॉयल को ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। दोस्तों समित पटेल जैसा प्लेयर और डेविड वीजा जैसा प्लेयर किसी भी मैच में आपके बहुत अच्छी ग्रैंड लीग चॉइसेस रहेंगे, तो आज भी और इनफैक्ट कल भी नहीं टीम्स का मैच है उसमें भी ट्राई करिएगा। अब मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आप टेलीग्राम चैनल में नहीं जुड़े हो, बहुत कुछ मिस कर रहे हो, टॉप पे लिंक दिया हुआ है टॉप के कमेंट में, वहां से टेलीग्राम में आ जाएं, और यूट्यूब पे सब्सक्राइब नहीं किया तो यूट्यूब पे भी सब्सक्राइब कर लें हमें।